हाय फ्रेंड्स, मैं कुसुम JSrhomemade recipe में आप सबका स्वागत है और आज मैं आपसे शेयर कर रही हूँ एकदम healthy sabji है। तो फ्रेंड्स, मैंने सांटे की दो से तीन recipe आपसे शेयर की है और सांटा तो कई लोग तो नहीं जानते हैं, लेकिन राजस्थान में बहुत ही आसानी से मिल जाता है। बारिश के मौसम में तो काफ़ी मिलता है और ऐसे ही जंगलों में, खेतों में आसानी से उग जाता है। तो कई लोग तो इसे घास फूस समझ कर यूं ही फेंक देते हैं। तो अब इसे बिल्कुल ना फेंकिए क्योंकि ये बहुत ही healthy sabji है और फ्रेंड्स हजारों बीमारियों को नाश कर दे ऐसी सब्जी है। और फ्रेंड्स आपको पता है आयुर्वेद में तो इसकी इतनी इंपॉर्टेंटता बताई है और हजारों बीमारियों के लिए ये रामबाण है एक तरीके से। तो बहुत ही यूनिक recipe है, आप इसे पूरा देखें और अच्छी लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि कई लोग कई बीमारियों से ग्रसित है तो वो भी इसका लुत्फ उठा सके। तो फ्रेंड्स अगर आप सबको थोड़ी सी भी पसंद आती है तो थोड़ा सा शेयर कर दीजिए, चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी थोड़ा प्रेस कर लीजिए ताकि जब भी मैं कोई ऐसी यूनिक recipe आपसे शेयर करूं तो आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो सबसे पहले मैंने इसके जो पत्ते और जो कच्ची कच्ची डालियाँ थी ना वो तोड़ ली है और जो डंठल है ना वो हटा दिए हैं। ये देखिए इस तरीके से, है ना। और फ्रेंड्स आप इस recipe को पूरा देखिए, मैं मैं आपसे शेयर करती रहूँगी कि किन किन बीमारियों के लिए ये बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद है। तो इस तरीके से देखिए मैंने डंठल हटाए और सारे जो पत्ते थे और कच्ची कच्ची डालियाँ थी वो सारी तोड़कर इकट्ठी कर लिए इस तरीके से देखिए। और देखिए फ्रेंड्स दिखने में ये ऐसा होता है, एकदम गोल गोल पत्तियाँ होती है इसकी इस तरीके का। और देखिए डंठल हटा लिए ना सारे। तो अब क्या करेंगे, इसे बहुत ही अच्छे से धोएंगे क्योंकि इसमें मिट्टी इतनी ज़्यादा होती है, ये एकदम बेल की जैसे फैला हुआ होता है ज़मीन में, तो मिट्टी बहुत ज़्यादा होती है इसके अंदर। देखिए मैं आपको दिखाऊंगी, पास से दिखा रही हूँ, ये देखिए, ये देखिए फ्रेंड्स, ये देखिए कितनी ज़्यादा मिट्टी है ना। तो इसे दो से तीन बार अच्छे से वॉश ज़रूर कीजिए। तो ये देखिए फ्रेंड्स मैंने तीन से चार बार अच्छे से इसे वॉश कर लिया है। अब इसे कट कर लेते हैं। तो एकदम बारीक बारीक इसे कट करेंगे। और फ्रेंड्स आपको पता है जैसे पथरी पथरी हो ना उसके लिए तो ये बहुत ही रामबाण है। और आपको पता है खून की कमी, पीलिया, हार्ट की प्रॉब्लम हो, किडनी में कोई सूजन हो, मूत्र रोगों के लिए बहुत ही उपयोग है ये। और आपको पता है खून में कई बार खराबी हो जाती है तो वो गंदगी हमारे शरीर में बहुत ज़्यादा इकट्ठी हो जाती है, इसलिए होती है। तो वो वो गंदगी कैसे निकलती है, फोड़ा फुंसी इसी तरीके से निकलती है ना बाहर, तो ये उसे साफ कर देता है। बहुत ही मतलब हम इसे एक तरीके से पुनर्वाह भी बोलते हैं, जैसे शरीर का नया जन्म कर देती है, इस तरीके की सब्जी है ये, बहुत ही उपयोग है इसके, मैं आपको क्या बताऊं। तो सबसे पहले मैंने दो गिलास पानी को बॉईल होने रखा था और जो सांटे को अपने कट किया था ना वो इसके अंदर डाल दिया है। और ज़्यादा इसे बॉईल नहीं करेंगे, सिर्फ एक दो बॉईल आने तक ही इसे बॉईल करेंगे क्योंकि बहुत ही कच्ची कच्ची सी पत्तियां हैं इसकी, बहुत जल्दी ये गल जाएगा।
तो हल्का सा चम्मच से इसे दबा देते हैं ताकि अच्छे से ये बॉईल हो जाए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, अच्छे से बॉईल हो गया तो मैंने 10 मिनट पहले ही गैस को बंद कर दिया ताकि थोड़ा सा ठंडा हो जाए। और देखिए कितने अच्छे से गल गई पत्तियाँ। तो बस पानी से अलग निकाल लेते हैं सांटे को। और अब जो एक्स्ट्रा जो पानी था ना, वो इस तरीके से मैं निचो कर बाहर निकाल देती हूँ इसका, हल्का सा इस तरीके से। और इस तरीके से पिंडे बनाकर रेडी कर लेते हैं सारे के। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने सारे पिंडे तैयार कर लिए हैं और एक नॉर्मल पैन को गैस पर रखा था और गर्म हो गया तो मैंने एक बड़ा चम्मच रिफाइंड ऑयल डाला है। यहाँ पर आप सरसों ऑयल भी ले सकते हो। तो तेल हल्का सा गर्म हो गया, मतलब अच्छा सा। तो चार से पाँच लहसुन की कलियाँ को बारीक कट करके डाल दिया है और लहसुन की कलियाँ भी अच्छी सी ब्राउन हो गई तो दो हरी मिर्ची को भी बारीक बारीक कट करके डाल दिया है। तो अब बना लेते हैं मसाला। तो डेढ़ चम्मच मैंने लाल मिर्च ली है यहाँ पर और आधा चम्मच लिया है हल्दी पाउडर और थोड़ा सा पानी डालकर अच्छे से घोल लेते हैं। और आप तीखा कम खाते हो तो लाल मिर्च थोड़ी कम कर सकते हो। तो हरी मिर्ची भी अच्छे से ब्राउन हो गई थी तो मसाला ऐड कर दिया इसके अंदर और साथ में ही मैंने 10 से 12 लहसुन की कलियाँ को दरदरा कूट कर डाला है इसके अंदर। और आप यहाँ पर धनिया डाल सकते हो, मैंने धनिया अवॉइड किया है। और अच्छे से कर लेते हैं मिक्स। और अब डाल दिया मैंने आधा चम्मच इसमें नमक। और नमक आप यहाँ पर स्वाद अनुसार भी डाल सकते हो। और दो टमाटर को मैंने छिलका निकाल कर और बहुत ही बारीक बारीक कट किया है और फिर डाला है। और खटाई बहुत ही अच्छी लगती है इसके अंदर, तो थोड़ी सी ज़्यादा खटाई आप इसमें ऐड कर सकते हो। तो टमाटर अच्छे से गल गए हैं, ये देखिए, है ना। तो बस अब डाल देते हैं हमारा बॉईल किया हुआ जो सांटा। तो सबसे पहले मैंने एक पिंडा डाला इसके अंदर, फिर जो छोटा वाला था वो भी डाल दिया और जल्दी से थोड़ा सा मिक्स कर लेते हैं क्योंकि मसाला कहीं चिपक ना जाए। और अब दो पिंडे बचे हैं ना, इसमें से मैंने आधा और डाल दिया है, बस डेढ़ ही रखा है, ये देखिए। और ये आधा भी डाल देते हैं। और आप सारा भी डाल सकते हो, बट मैं आपको तीन रेसिपी दिखा रही हूँ ना, इसलिए रखा है मैंने ये। लेकिन मसाला इसमें पूरा है। और दो मिनट के लिए मैंने ढका इसे, क्योंकि सब्जी तो हमारी पकी हुई है वैसे भी, सांटा भी हमारा अच्छा बॉयल था और मसाला भी अच्छा पका हुआ था। तो ये देखिए फ्रेंड्स, दो मिनट में अच्छे से हमारी सब्जी बनकर एकदम रेडी हो चुकी है। ये देखिए, आप गर्मा गर्म पराठे के साथ, पूड़ी के साथ, रोटी के साथ, जिसके साथ आप खाना चाहते हो उसे खा सकते हो। बहुत ही ज़बरदस्त टेस्ट और बहुत ही यूनिक रेसिपी है और बहुत ही हेल्दी है और हज़ारों बीमारियां दूर करती है, तो ज़रूर खाओगे। तो अब बना लेते हैं दूसरी हमारी रेसिपी। तो एक पिंडा डाला है मैंने इसके अंदर और आधा है ना वो रख लिया है।
और इसमें कुछ मसाले ऐड कर देते हैं तो आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर और दो चुटकी काला नमक और आधा चम्मच सादा नमक लिया है। तो ये सारे ऐड कर देते हैं और साथ में दो हरी मिर्ची को बारीक बारीक कट करके डाल दिया और एक छोटा सा प्याज भी बारीक बारीक कट करके डाला है और आधा बाउल मैंने इसमें डाला है बेसन और अच्छे से कर लेते हैं मिक्स। और पानी इसके अंदर बिल्कुल भी ऐड नहीं करेंगे और जितना इसके अंदर पानी है बस इसी में ही बनाना है हमें ये। तो इस तरीके से पहले मैंने गोला सा बनाया है इस तरीके से और अंगूठे से इस तरीके से दबा देते हैं। तो देखिए एकदम बनाना एकदम कबाब जैसा। और फ्रेंड्स ये बच्चों के लिए, क्योंकि बच्चे सब्जी वगैरह हरी देखकर कम ही खाते हैं ना, तो बस ऐसे बना कर दिए, उन्हें पता ही नहीं चलेगा कि आपने इसमें ग्रीन सब्जी डाली है। तो सबसे पहले मैंने दो बड़े चम्मच ही ऑयल रखा था और देखिए ऐसे बनाकर रेडी कर लिए मैंने। और ऑयल देख लेते हैं कि गर्म हुआ या नहीं हुआ। अच्छा सा गर्म हो गया ना तो बस अब कर लेते हैं हमारे कबाब को फ्राई। और देखिए फ्रेंड्स बहुत ही यूनिक recipe, आप एक बार ट्राई करके देखिए और आपको यूट्यूब पर भी बहुत कम ये recipe मिलेगी और गुणों का खजाना है, आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। और इससे भी पहले मैंने आपको पता है मैं हेल्दी चीज़ें आप यूट्यूब पे शेयर करती रहती हूँ आपसे। तो इससे पहले मैंने अश्वगंधा के लड्डू भी शेयर किए हैं और गोखरू के लड्डू शेयर किए हैं, बहुत सी ऐसी यूनिक recipe मैंने शेयर की है। तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स ज़रूर खोल कर देखिए, बहुत सी ऐसी चीज़ें मैं उसमें डाल रखती हूँ, तो आप ज़रूर ट्राई कीजिए। और फ्रेंड्स इनके जो satte ke gun है ना उसके बारे में भी मैं उसमें बहुत सारे लिखूंगी, तो वो ज़रूर देखिए आप। तो बस अच्छे से फ्राई हो गए और देखिए एकदम कुरकुरे से बने हैं, एकदम से ऐसे कि आप इसे अच्छे से खा सकते हो, चाय के साथ, सॉस के साथ और किसी के साथ खाइए, बहुत ही टेस्टी लगता है चटनी के साथ। देखिए है ना, है ना मज़ेदार। तो अब बना लेते हैं हमारे तीसरी recipe. तो अब मैं बना रही हूँ इसका raita. Raita बहुत ही बहुत ही यूनिक बनता है। तो सबसे पहले मैंने 250 ग्राम दही लिया था घर का और इसमें मैंने आधा चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर डाला है और दो चुटकी लाल मिर्च डाली है का पाउडर डाला और दो चुटकी ही मैंने काला नमक और दो चुटकी ही सादा नमक और जो साटा बॉईल करके रखा था ना अपने वो डाल दिया और अच्छे से कर लेते हैं मिक्स। और नमक आप यहाँ पर स्वाद अनुसार भी ऐड कर सकते हो। तो अच्छे से मिक्स कर लिया है मैंने विस्कर से, देखिए आप यूं भी खा सकते हो, है ना। तो अब लगाते थे थोड़ा सा तड़का। तो दो छोटे चम्मच मैंने रिफाइंड ऑयल लिया है यहाँ पर और इसमें मैंने आधा चम्मच डाला है जीरा और साथ में ही डाली मैंने दो चुटकी भरकर हल्दी पाउडर और साथ में डाला है मैंने हींग केच का, बहुत ही ज़बरदस्त टेस्ट है इसका, दो चुटकी ही डाला है। और बस तड़का तो हमारा रेडी है, फटाफट लगा देते हैं और ढक देते हैं।
और लीजिए फ्रेंड्स, रायता तो हमारा एकदम रेडी है। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए, तीनों रेसिपी को आप ट्राई कीजिए। हेल्दी है और अच्छी है और यूनिक रेसिपी है, तो आप एक बार इस तरीके से ट्राई कीजिए। अगर आप सबको पसंद आती है तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, क्योंकि कई लोग हैं बहुत सी बीमारियों से ग्रसित है, तो वो भी आपको बहुत ही बहुत ज़्यादा दुआ देंगे और अच्छी लगे तो कर देना। Thank you.